सो वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चैनल आज हमें उज्जेंश जार गे नई सड़क के सेकेंड बाइक के मार्केट में तो ये वीडियो का पार्ट टू है पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो उपर आई बेटल में लिंक आ रहा होगा या फिर डिसीशन बॉक्स में के उसके पर डिटेल देना एक वीडियो है तो ये पार्ट टू है तो चलो वीडियो शुरू करते हैं और आपको बनाते हैं सोसीजी के बाइक यहां के मार्केट में यह जो रोड के बीच आपने मज्जी देगी मज्जीद फदालियान इसके पास में यह गुडविल ऑटो एक्स्चेंज है यहां पे इनका ओटडिल भी है और ऑफिस है ओटडिल का और साथ में आपको यहीं पे इनके पास में गाड़ी आपको इनकी मिल जाएगी आप यह है ना 110 सिसी गाड़ी है कौन सा माटल है सर गाड़ी की शाइनिंग कंडिशन अभी ठीक ठाक है यह इसका बेक टायर है जो भी काम चल जाएगा आधा हो चुका है इसका बेक टायर है यह भी आदा हो चुका है और इसकी शाइनिंग कंडिशन अभी बरकरार है थोड़े इसक्रेच लग चुके हैं लेकिन शाइनिंग कंडिशन ठीक है बेक टायर है यह इसका बेक टायर है यह भी आदा हो चुका है और इसक्रेच है इसके बीश इसके बाइश से तो इसके टायर कंडिशन नहीं यह लगफार आदा हो चुका है और इसके चायर कंडििशन है ये आगे से घित चुकी गाड़ी इसक्रेच और शाइनिंग कंडिशन दोनों खराब चुकी और ये इस घाड़ी का खलते हैं बेक टायर जो नया है, और ये इस घाड़ी का बेक टायर जो आदा पुंसा है यह गाड़ी आपको मिल जाएगी गुडविल आटो डिल जो की है मजिद फदालियान नहीं सड़क उजजन और इसका ओफिस वे आपको मजिद के नीशे मिल जाएगा तो अगर आप भी इस गाड़ी को ढूंबना चाहरे हैं अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप इसको देखते हैं नियो उजजन ऑटो डिल पेर ऑटो डिल और यहां पर आपको मैं सोसी सी गाड़ी दिखा तो यह है होंडा की ड्रीम नियो जो कि यह 16 मोटल स्थी हर पर डिमा है यह साइड में बेक टार आपको मिल जागा लगवा आजय से उपर नया ग्याराजार तीन सो बावन किलोमेटर चलीवी गाड़ी यही पर आपको एक और गाड़ी मिल जाएगी टीवेस इस्पोर्ट जो कि है 2016 मोटल इसकी भी डिमान तीसे आर रुपे हैं और यह भी करने मनिल जागा इसमें अकर बीमा इन दोण गाड़ी का नहीं है लगवलभवस अभी गाड़ेश ही आपको इसमें के घंच जाहरे का तो यह यह मार्केटे जहाँ फर यहां क्म चीड़ गाड़ी को मिला का में चींसा स्प्लेंडर आई स्मार्ट जो की दोजा 16 मोडल है 32 रपे डिमांड है देख टायर आपको पीछे से थोड़ा गिसावा है जारा गिसावा है और इसके श्रेस कंडिशन है शाइनी कंडिशन भी इसकी ठीक ठाक है तिरियाली 6 किलोमेटर चल चुकी यह गाड़ी फ्रेंट टाय में इस कलर में डूंड रहे हैं मेन फिनिश में थोड़ा आई सा रहे हैं तो आपको 2016 मोडल मिल जाएगी लगभा 90-11 पर में और इसका फ्रेंट टायर जो आधा हो चुका है ज़गा डिंग कंडिशन एवन में शाइनिंग कंडिशन ठीक है गाड़ी के किलोमीटर है यह भी चल चुकी गाड़ी यह हीरो की पेशन प्रो यह दोज़ा चौदा मॉडल है और चप्वी सब्सक्राइब बता रहे इसकी तो यह टायर कंडिशन है आदा लगबग हो चुका है और बेक टायर पी लगबग आदा सुपर मिल जाएगा आपको तो यह गाड़ी आपको स्वागत पागत आटो डील पर मिलेगी 25 क्लिम्टर लगबग चल चुकी है तो बहुत आपको मिल जाएगी यह ओनर है के हीरो की स्प्लेंडर जो नया मॉडल 2015 मॉडल स्प्लेंडर प्रो एपीडीवी 2015 मॉडल है 32 पर डिमांड है सरकी और फ्रेंट टायर इसका नया लगा हुआ है और बेक टायर भी लगबग आपको नया मिल जाएगा तो गाड़ी कंडिशन ठीक ठाक है तोड़ी शाइनिंग खतम हो चुकी है लेकिन कंडिशन इसक्रेश ल सुन रहे है रेट ब्लेक कलर में तो आपको यह मिल जाएगी दोजाव 16 मॉडल पर डिमांड है इसकी कंडिशन थोड़ी सी स्क्रेच में है शाइनिंग कंडिशन ठीक ठाक है फ्रंट टायर इसका बिल्कुल नया है और बेक टायर भी इसका ठीक ठाक नया कंडिशन में है य और यह दोनों गाड़ी मिलेगी आपको देखने के लिए स्प्लेंडर मोडल यह विल्कुल इसके चले से कडिए कंडिशन बहुत अच्छी है और साफ कंडिशन में है ग्यारा जार किलमेंटर चरी एक फ्रेंट डायर इसका अभी नया है लगवक बेक टायर भी लगवक नय है इसका तो आप आपके लिए ये गाड़ी बहुत अच्छे हो सकती है बीमा इसका बीमा नहीं मिले आपको लगबगा सभी गाड़ियों में अधारा नवे मैंने की और क्या डिमांड इसकी फेताली सर पर डिमांड रखने है सर और फ्रेंट टायर भी नया है और बेक टायर भ सो ये दोनों गाड़ी आपको सेल्फ इस्टाट मिलेके ना इक है ये गाड़ी प्लेटैंगों ये साथी मिलेगे आपको दोनों गाड़ी कंडिशन शाइन में बहुत अच्छी है और बाजाज में ढून रहे हैं तो ये गाड़ी आप दोनों कंदो प्रची विल जाएगी और टीवेस की स्पोर्ट मोडल ब्लेक मोडल क्या मोडल ही 17 मोडल डिमांड क्या है बत्तिशार पर डिमांड है और किलोमेटर चल गई है यह 11000 किलोमेटर चली गाड़ी फ्रेंट टायर भी इसका ठीक्टा के आगे आधा चल जुगा है और रेक टायर इसको आपको अच्छा मिल जाएगा तो यह भी गाड़ी इसके चले से थोड़ से स्टीकर वगएर खराब हुची के लेंगिन ठीक्टा कंडिशन है यह जो सारी गाड़ी दिखाए टीवेस्पोर्ट यह सब भी आपको मिल जाएगी वेदा शॉर्टर टील पे और आप इसक चुका होगा अब वीडियो अच्छे लगी है तो लाइक कमेंट शेर जरूर करें